Hello children, hello all of you. Today we will going to start chapter 11. Okay, आज हम चैप्टर 11 पढ़ने वाले हैं। ये आपकी RBSE Class-5 English का पार्ट 11 है, चैप्टर 11 है। ठीक है, name of this chapter a talkative tortoise. ठीक है, टॉकेटिव का मतलब क्या होता है? टॉकेटिव का मतलब होता है बातूना। ठीक है, जो बहुत ज़्यादा बोलता हो। ठीक है, टॉकेटिव का मतलब क्या होता है? बातूनी, जो बहुत ज़्यादा बोलता हो। ठीक है, और टॉर्टोइज किसको बोलते हैं? टॉर्टोइज कहते हैं कछुए को। ठीक है, तो एक बातूनी कछुआ, क्या मतलब हुआ इसका? एक बातूनी कछुआ। ठीक है, टॉकेटिव का मतलब आप या-, याद रखेंगे अब से आप कि टॉकेटिव का मतलब होता है जो बहुत ज़्यादा बोलता हो। ठीक है, जो बातूनी हो। ठीक है, और टॉर्टोइज कहते हैं कछुए को। ठीक है, तो दोनों का आप याद रखेंगे। यहाँ पर आपको दो पिक्चर दिखाई दे रही हैं। ये तो है कछुए की। ठीक है, ये पिक्चर किसकी है? कछुए की है। और ये वाली पिक्चर किसकी है? सारस की है। ठीक है, इन्हीं दोनों की इस, इन्हीं की स्टोरी हम पढ़ने वाले हैं आज इस चैप्टर में। ठीक है, हम इस चैप्टर में, अ, फर्स्ट पार्ट में इस चैप्टर की, अ, स्टोरी को डिस्कस करेंगे। ठीक है, और इसके सेकंड पार्ट में फिर हम इसकी एक्टिविटी और क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो आप इसे पार्ट फर्स्ट समझिए। ठीक है, और पास, म, प-, इसके फर्स्ट पार्ट में हम स्टोरी को डिस्कस करेंगे। ओके, तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है what do you see in these picture, आप इस पिक्चर में क्या देख रहे हैं। ठीक है, what do you see in these picture, जो आपको ऊपर पिक्चर दिखाई दे रही है ना, ये दो पिक्चर आपको दिख रही हैं, इनमें पूछ रहे हैं कि आपको क्या दिखाई दे रहा है, आप क्या देख रहे हैं इन पिक्चर में। तो आप क्या देख रहे हैं इन पिक्चर में? एक तो क्रेन है। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? सारस को क्या बोलते हैं? Crane, C R A N E, crane कहते हैं सारस को। ठीक है, दूसरा आप देख रहे हैं टॉर्टोइज। ठीक है, टॉर्टस किसको बोलते हैं? कछुए को बोलते हैं। ठीक है, टॉर्टस होता है कछुआ। तो आप तो एक को तो आपको सारस दिखाई दे रहा है इस पिक्चर में और एक टॉर्टस। तो आप यहाँ बता सकते हैं कि we can see in these picture सारस यानी कि, अ, क्रॉन और टॉर्टस। ठीक है, क्रेन और टॉर्टस इस पिक्चर में हमें दिखाई दे रहा है। Second is have you heard the story about cranes and a tortoise, क्या आपने सुनी है? हर्ड कहते हैं सुनना। ठीक है, क्या आपने सुनी है स्टोरी, स्टोरी कहते हैं कहानी को। ठीक है, अबाउट मतलब बारे में। ठीक है, द क्रेन्स एंड टॉर्टस। ठीक है, क्रेन और टॉर्टस की कहानी क्या आपने सुनी है? कछुए और सारस की कहानी क्या सुनी है आपने? ठीक है, तो अगर आपने सुनी है तो यस कर दीजिए यहाँ पे। ठीक है, अगर आपने पहले से सुन रखी है तो क्या लिखेंगे आप? यस करेंगे। अगर आपने नहीं सुनी है पहले तो आप क्या करेंगे? नो कर देंगे। ठीक है, इसके आंसर में।
चलिए लेट्स रीड स्टोरी, चलो कहानी पढ़ें, ठीक है। लेट्स रीड, चलो पढ़ते हैं। लेट्स मतलब चले, रीड मतलब पढ़ना, ठीक है, चलो पढ़ते हैं। लॉन्ग एगो, लॉन्ग एगो का मतलब क्या होता है? बहुत समय पहले, ठीक है। लॉन्ग एगो का मतलब क्या है? बहुत समय पहले, ठीक है। लॉन्ग मतलब बहुत ज्यादा और एगो कहते हैं पहले को, ठीक है। There was two cranes named, जिनका नाम संकट और विकट था, ठीक है। देयर वर टू क्रेन्स, दो क्रेन्स थे, एक बार दो क्रेन्स थे, ठीक है। दो क्रेन्स, क्रेन्स कहते हैं सारस को, दो सारस थे जिनका नाम क्या था? जिनका नाम संकट और विकट था, ठीक है। दो सारस थे जिनका नाम संकट और विकट था। एंड आर टॉर्टॉइज, ठीक है, एक टॉर्टस था जिसका नाम, टॉर्टस का नाम क्या था? टॉर्टस का नाम था कम्बुग्रीवा, ठीक है। कम्बुग्रीवा जो है टॉर्टस का नाम था। टॉर्टस कहते हैं कछुए को, और कछुए का नाम क्या था? कम्बुग्रीवा, ठीक है। कम्बुग्रीवा कछुए का नाम था। और दो सारस जो थे, दो क्रेन्स थे, इनका नाम एक का संकट और दूसरे का विकट था, ठीक है। देयर वर गुड फ्रेंड्स, वो बहुत अच्छे दोस्त थे, ठीक है। दे आया है किसके लिए? दे क्रेन्स और टॉर्टस दोनों के लिए आया है, ठीक है। दे किसके लिए आया है? दोनों जो क्रेन्स हैं, दोनों सारस हैं और टॉर्टस जो एक कछुआ है, इन तीनों के लिए दे का उपयोग हुआ है, ठीक है। तो दे वर गुड फ्रेंड्स, वो बहुत अच्छे दोस्त थे। गुड मतलब अच्छे, फ्रेंड्स कहते हैं दोस्तों को, वो बहुत अच्छे मित्र थे, ठीक है। They lived near a pond, ठीक है, वो एक पॉन्ड के किनारे रहते थे, वो एक तालाब के किनारे रहते थे, ठीक है। पॉन्ड कहते हैं तालाब को, वो पॉन्ड के किनारे रहते थे। कम्बुग्रीवा वाजा चैटरबॉक्स, ठीक है, जो कम्बुग्रीवा था, जो कम्बुग्रीवा कछुआ था, टॉर्टस जो था वो कैसा था? वो बहुत ही चैटरबॉक्स था, ठीक है। चैटरबॉक्स का मतलब क्या होता है? बातूनी, ठीक है। चैटरबॉक्स का मतलब भी बातूनी होता है, वो बहुत ज्यादा बोलता था, ठीक है। जो कछुआ था जिसका नाम कम्बुग्रीवा था, वो बहुत ज्यादा बोला करता था। वन ईयर, वन ईयर मतलब एक साल, ठीक है। एक साल क्या हुआ? One year there was no rain, ठीक है। एक साल क्या हुआ कि वहां पर कुछ भी वर्षा नहीं हुई, ठीक है। रेन कहते हैं वर्षा को, नो मतलब नहीं, दियर मतलब वहां पर जहां पर ये तीनों दोस्त रहते थे, ठीक है, वहां बिल्कुल भी वर्षा नहीं हुई एक साल। So the pond started by dry, तब फिर क्या हुआ, जो वो तालाब था, पॉन्ड था, वो सूखना शुरू हो गया है। स्टार्टेड मतलब शुरू हो गया, ड्राई कहते हैं सूखना, ठीक है। जब बारिश नहीं होगी तो तालाब तो सूख ही जाएँगे ना, तालाब नदियाँ सब सूख जाएँगे अगर बारिश नहीं होगी। तो बारिश नहीं हुई इसके कारण वो जो तालाब था जिसके किनारे ये तीनों रहते थे वो सूखना स्टार्ट हो गया, ठीक है। The cranes and the tortoise were worried and discussed about it. और जो क्रेन्स थे, जो दोनों सारस थे, एंड टॉर्टस, टॉर्टस जो कछुआ था, ये सभी बहुत ही परेशान होने लगे। वरीड कहते हैं परेशान, ठीक है, वरीड कहते हैं परेशान होना। ये तीनों परेशान होने लगे। एंड डिस्कस्ड अबाउट इट, और ये आपस में विचार विमर्श करने लगे। इसके बाद डिस्कस, डिस्कस कहते हैं विचार विमर्श करना, ठीक है। अबाउट मतलब इसके बारे में, किसके बारे में, कि वर्षा नहीं हुई थी और पॉन्ड सूख रहा था, तो ये क्या करें, ये सब ये आपस में बातें करने लगे, ठीक है। इट यहाँ पे आया है पॉन्ड के लिए, तो क्योंकि बारिश नहीं हुई थी तो पानी सूख रहा था, तो इस बात से ये लोग बहुत ही वरीड हो गए थे, परेशान रहने लगे थे और ये आपस में विचार करने लगे कि अब क्या करना चाहिए हमें, ठीक है। क्रेन्स, तो क्रेन्स ने कहा we have to go away from here, ठीक है। क्रेन्स कहने लगे दोनों कि हमें यहाँ से चला जाना चाहिए, ठीक है। वी हैव टू गो, ठीक है, we have to go, go मतलब जाना, अवे मतलब दूर, ठीक है, अवे का मतलब दूर, फ्रॉम का मतलब से, हियर मतलब यहाँ से, ठीक है। तो आपस में बात करने लगे कि हमें यहाँ से दूर चला जाना चाहिए। We have to go away from there, हमें यहाँ से दूर कहीं चला जाना चाहिए। We have to go away from here, यहाँ से हमें कहीं दूर चला जाना चाहिए। There is a big lake nearby, यहीं पास में एक बड़ी सी झील है। लेक किसको बोलते हैं, झील को। बिग मतलब बड़ी, ठीक है, नियर बाय मतलब पास में। तो बताते हैं, बात करते हैं कि यहीं पास में एक बड़ी सी झील है। There is a big lake nearby, यहीं पास में एक बड़ी सी झील है। लेट्स गो देयर, चलो वहाँ चलते हैं। गो मतलब जाना, देयर मतलब वहाँ पे, लेट्स मतलब चलें। तो वापस बात करने लगे, चलो वहाँ पे चलते हैं जो कि बड़ी सी झील है। अब ये देखो, ये दोनों क्रेन्स हैं, सारस, ठीक है, और ये क्या है, ये एक, ये कछुआ है, ठीक है, टॉर्टस है, और ये झील है, ठीक है। ये देखो, ये ये पॉन्ड है जहाँ पे ये रहते हैं, ठीक है, सॉरी ये पॉन्ड था जहाँ पर ये तीनों रह रहे थे, ठीक है, और बारिश नहीं हुई थी इसलिए पॉन्ड का पानी क्या था, सूखने लगा था। अब ये आपस में तीनों बात कर रहे हैं कि यहाँ तो ये पॉन्ड पानी सूख रहा है तो हमें कहीं दूसरी जगह चले जाना चाहिए, बड़ी झील पे चले जाना चाहिए, बिग लेक पे, ठीक है।
टॉर्टॉइस, अब टॉर्टॉइस क्या कहता है? टॉर्टस बोलता है कि are you leaving me alone here to die, ठीक है। तो क्या कहता है कि क्या आप लोग मुझे यहाँ अकेला मरने के लिए छोड़ देंगे, ठीक है। Are you living, living मतलब छोड़ देना, ठीक है, लिविंग मतलब वहीं पे छोड़ देना, रहने देना। मी, वो कहता है are you leaving me, me मतलब मुझे, क्या आप मुझे छोड़ देंगे। लिविंग मी अलोन, अलोन कहते हैं अकेले को, हियर मतलब यहाँ पे, टू डाई, डाई मतलब मरने के लिए, ठीक है। तो टॉर्टोइस क्या कहता है? टॉर्टस बोलता है कि क्या आप लोग मुझे यहाँ मरने के लिए छोड़ देंगे अकेला। क्रेन्स, तो क्रेन्स बोलते हैं, सारस कहते हैं कि what else can we do, ठीक है। तो वो क्या कहते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। वाट मतलब क्या, एल्स कैन, कैन मतलब सकना, वी मतलब हम, डू मतलब करना, ठीक है। तो कहते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। The pond is drying now, क्योंकि जो पॉन्ड है वो अब सूख रहा है, ठीक है। पॉन्ड जो तालाब है, पॉन्ड कहते हैं तालाब को, इज ड्राइंग, ठीक, ड्राइंग मतलब सूख रहा है, नाउ मतलब अब, क्योंकि तालाब अब सूख रहा है तो हम क्या कर सकते हैं। इफ वी स्टे हियर, यदि हम यहाँ रुकते हैं, स्टे मतलब रुकना, ठीक है, S T A Y stay मतलब रुकना, हियर मतलब यहाँ पे, इफ मतलब यदि, वी मतलब हम, यदि हम यहाँ पर रुकते हैं, we will die of starvation, तो, तो हम भुखमरी से मर जाएँगे, ठीक है। वी विल डाई, डाई मतलब मर जाना, वी मतलब हम, और विल आया फ्यूचर के लिए, ऑफ किससे मर जाएँगे, स्टारवेशन। स्टारवेशन बोलते हैं, स्टारवेशन का मतलब होता है भुखमरी, ठीक है, जब कुछ खाने को ना मिले, ओके। तो वो बाप कहते हैं कि अगर हम यहाँ रुके तो हम भुखमरी से मर जाएँगे, हमें यहाँ कुछ खाने को ही नहीं मिलेगा, क्योंकि झील तो सूख रही है, ठीक है। जब पानी नहीं होगा तो कोई भी खाने की चीज़ वहाँ उगेगी ही नहीं, ठीक है, बिना पानी के तो कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। तो इसलिए वो, इसलिए वो वहाँ से जाना चाहते हैं। टॉर्टस, अब टॉर्टस क्या कहता है? टॉर्टस कहता है प्लीज़ सेव मी, मुझे बचा लो। प्लीज़ मतलब कृपया, सेव मतलब बचाना, मी मतलब मुझे, ठीक है। तो टॉर्टस बोलता है कि प्लीज़ कृपया मुझे बचा लो, प्लीज़ सेव मी, कृपया मुझे बचा लो। Take me also with you, मुझे भी अपने साथ ले चलो। टेक मतलब ले चलना, आल्सो मतलब भी, विद मतलब साथ में, यू मतलब आप, ठीक है, मी मतलब मुझे। वो कहते हैं कि तुम मुझे भी अपने साथ ले चलो, मुझे बचा लो। क्रेन्स, क्रेन्स कहते हैं बट हाउ, लेकिन कैसे, ठीक है, क्योंकि क्रेन्स जो थे सारस वो तो उड़ सकते थे और कछुआ तो उड़ नहीं सकता और वो तेज तेज चल भी नहीं सकता, वो धीरे धीरे चलता है, ठीक है। तो वो लोग कहते हैं, क्रेन्स बोलते हैं लेकिन हम कैसे बचा सकते हैं, बट, बट हाउ, लेकिन हम कैसे बचाएँ, ठीक है, बट हाउ मतलब लेकिन कैसे।
टॉर्टस, अब टॉर्टस बोलता है आई हैव एन आइडिया, मेरे पास एक विचार है, ठीक है। आई हैव है मतलब होना, एन आइडिया एक आइडिया कहते हैं कोई विचार होना। आई हैव एन आइडिया, मेरे पास एक विचार है। ब्रिंग अ लॉन्ग स्टिक, ठीक है, कहती हैं कि ब्रिंग अ लॉन्ग स्टिक, एक बड़ी सी लकड़ी लेकर आओ। ब्रिंग मतलब लाना, लॉन्ग मतलब लंबी, स्टिक कहते हैं लकड़ी को, ठीक है। कहता है कि मैं, मेरे पास एक आइडिया है, आप एक बड़ी सी लकड़ी लाओ। Both of you hold it at the either end of it with your beak, ठीक है। तो कहता है बोथ ऑफ यू, आप दोनों, कौन दोनों? जो दो सारस हैं, ठीक है, दोनों जो सारस हैं उनसे कहता है, संकट और विकट जो दो सारस हैं उनसे कहता है कि आप दोनों होल्ड करना, होल्ड मतलब पकड़ना, ठीक है। It at the either end, either end मतलब ये जैसे लकड़ी है, स्टिक है, एक को कहता है यहाँ से पकड़ लेना और दूसरे को यहाँ से, आप दोनों ऐसे एक एक एंड आखिरी आखिरी में पकड़ लेना, ठीक है। Either end of it with your beak, किसमें पकड़ना? अपनी बीक्स में। बीक्स किसको बोलते हैं? चोंच को कहते हैं, ठीक है। B E A K S, beaks बोलते हैं चोंच को, ठीक है। तो कहते हैं कि आप दोनों अपनी चोंच में लकड़ी का एक एक एंड को पकड़ लेना, आखिरी में उसको पकड़ लेना। I will hold the stick tightly in the middle with my mouth, ठीक है। कहता है कछुआ, कहता है टॉर्टस कहता है कि मैं क्या करूँगा, आई विल होल्ड, मैं पकड़ लूँगा, होल्ड मतलब पकड़ना, स्टिक को, ठीक है, मैं स्टिक को पकड़ लूँगा, टाइटली मतलब तेजी से, ठीक है, मजबूती से मैं स्टिक को पकड़ लूँगा, टाइटली कहते हैं मजबूती से, ठीक है। मिडिल, मिडिल मतलब बीच में, लकड़ी को यहाँ बीच में, यहाँ बीच में वो कहता है बीच से मैं पकड़ लूँगा लकड़ी को, विद माई माउथ, अपने मुँह से, ठीक है, अपने मुँह से लकड़ी को बीच में मैं पकड़ लूँगा और किनारे किनारे आप दोनों इसको पकड़ लेना, ठीक है। तो बीच में अपने मुँह से बीच में लकड़ी पकड़ लूँगा और आप दोनों इसको पकड़ लेना इधर इधर से, लास्ट लास्ट से, ठीक है। And we will fly away to lake, और इससे क्या होगा कि आप दोनों लकड़ी लेके उड़ोगे और मैं, मैंने भी लकड़ी को बीच में मुँह से पकड़ रखा होगा तो मैं भी उसे पार कर लूँगा, ठीक है। एंड वी विल फ्लाई, हम उड़ पाएँगे, ठीक है। वी विल फ्लाई मतलब क्या होता है? उड़ना, ठीक है। तो कहता है हम उड़ उड़ जाएँगे, अवे मतलब दूर, ठीक है। We will fly away to lake, हम उड़ के लेक के पास पहुँच जाएँगे, ठीक है। क्रेन्स, अब क्रेन्स क्या कहते हैं? सारस कहते हैं दैट्स अ ग्रेट आइडिया, ठीक है। सारस कहते हैं ये तो बहुत अच्छा विचार है, दैट्स अ ग्रेट आइडिया मतलब बहुत अच्छा विचार है। सारस कहते हैं ये तो बहुत ही उच्च विचार है, ग्रेट मतलब बहुत अच्छा विचार होना। बट लेकिन, आइडिया कहते हैं विचार को, बट, बट का मतलब है लेकिन, यू आर सो टॉकेटिव, लेकिन वो दोनों कहते हैं लेकिन तुम जो हो ना बहुत ज़्यादा बातूने हो, ठीक है? टॉकेटिव कहते हैं बातूने होना, ठीक है? लेकिन वो कहते हैं कि लेकिन तुम बहुत ज़्यादा बातूने हो, तुम बहुत ज़्यादा टॉकेटिव हो but you are so talkative आप बहुत ज़्यादा बात करते हैं, आप बहुत ज़्यादा टॉकेटिव हैं। Keep your mouth shut while flying ठीक है? कहता है, सारस बोलते हैं, क्रेन्स बोलते हैं, तुम बहुत बात करते हो और जब हम उड़ेंगे तो तुम अपना माउथ बंद रखना, ठीक है? कीप मतलब रखना, योर माउथ अपना मुँह, सट सट मतलब बंद रखना, ठीक है? कीप योर माउथ शट, अपना मुँह आप बंद रखना वाइल फ्लाइंग, उड़ने के दौरान, ठीक है? फ्लाइंग मतलब उड़ना, वाइल मतलब के दौरान। जब हम उड़ेंगे तो उड़ने के दौरान आप अपना मुँह बंद रखना, क्योंकि अगर कछुआ मुँह बंद नहीं रखेगा और मुँह से उसने स्टिक को पकड़ा होगा, लकड़ी को पकड़ा होगा, मुँह अगर वो बात करने के लिए मुँह खोलेगा तो स्टिक उसके मुँह से छूट जाएगी और जब छूट जाएगी तो वो नीचे गिर जाएगा, है ना? इसलिए वो एडवाइस करते हैं, सलाह देते हैं कि आप बात नहीं करना, अपना मुँह बंद रखना उड़ने के दौरान, ठीक है? और यू विल फॉल डाउन, अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आप क्या होंगे, गिर जाएँगे। फॉल डाउन का मतलब होता है गिर जाना, ठीक है? या फिर अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो क्या होगा, गिर जाओगे आप, फॉल डाउन मतलब गिर जाना, ठीक है? टॉर्टस, अब टॉर्टस क्या कहता है, कछुआ कहता है, ओह अरे, I shall not do such a foolish thing, ठीक है? क्या कहता है, ओह अरे, I shall not do, I shall not do, मैं नहीं करूँगा, डू मतलब करना, ठीक है? तो कहता है मैं नहीं करूँगा सच इस तरह की आ फुलिश थिंग, इस तरह की मूर्खतापूर्ण, फुलिश कहते हैं मूर्खतापूर्ण, ठीक है? फुलिश किसको बोलते हैं, मूर्खतापूर्ण, थिंग कहते हैं चीज को, ठीक है? तो कछुआ बोलता है कि मैं ऐसी मूर्खतापूर्ण चीज नहीं करूँगा, ठीक है? फिर क्या होता है, ये देखो बात कर रहे हैं ना अभी आपस में, the cranes brought a long stick. अब दोनों जो क्रेन ये दो आपको पिक्चर में दिखाई दे रहे हैं, ये दोनों एक बड़ी सी लकड़ी लेके आते हैं, लॉन्ग स्टिक। ब्रॉट मतलब लेकर आए थे, ठीक है? ये ब्रिंग का ला, ब्रिंग का पास्ट फॉर्म ब्रॉट होता है, ठीक है? तो ये लकड़ी लेकर आते हैं बड़ी सी, and held it with their beak, और अपनी चोंच में इसको पकड़ लेते हैं। बीक्स बोलते हैं चोंच को, हेल्ड मतलब पकड़ना, ठीक है? विद दियर मतलब अपने, अपनी चोंच में से पकड़ लेते हैं, हेल्ड करते हैं। और tortoise held it in the middle, और जो टॉर्टस है, कछुआ है, वो उसे बीच से पकड़ लेता है, मिडिल मतलब बीच से, ठीक है? जैसे लकड़ी है तो इधर इधर से तो दोनों क्रेन्स ने पकड़ी है, बीच में कछुए ने पकड़ रखी है टॉर्टस ने, ठीक है? They flew over the fields and a village ठीक है, फिर क्या होता है? दे फ्लू ठीक है फ्लाई का ये पास्ट फॉर्म होता है फ्लू वे उड़ना, उड़ते हैं वे, ठीक है they flew over the field ठीक है ओवर द फ़ील्ड का मतलब ऊपर से उड़ते हैं, आसमान की तरफ़ से उड़ते हैं एंड अ विलेज और एक गाँव से होके गुजरते हैं, ठीक है, एक गाँव है वहाँ पे, वहाँ से ऊपर से होके वो उड़ना शुरू कर देते हैं, ज़मीन के ऊपर से उड़ना शुरू कर देते हैं। आ विलेजर लाफ्ट ठीक है, तभी क्या होता है, एक गाँव वाला, विलेजर कहते हैं गाँव वाले को, ठीक है, जो वहाँ पे विलेज विलेज कहते हैं गाँव को, ठीक है, विलेज बोलते हैं गाँव को, ठीक है, विलेज का मतलब क्या है, गाँव, और विलेजर्स बोलते हैं जो गाँव में रहने वाले लोग होते हैं, ठीक है, गाँव में रहने वाले लोगों को विलेजर्स बोला जाता है। लाफ्ट, लाफ्ट मतलब हंसने लगते हैं, ठीक है, ऐसे ये सीन देखकर जो गाँव वाले हैं वो हंसने लगते हैं, लाफ्ट मतलब हंसने लगना, ठीक है। वाचिंग सच, वाचिंग मतलब देखना, ठीक है, इस दृश्य को देखकर कि ये दो सारस एक कछुआ किस तरह से स्टिक पकड़ के जा रहे हैं, उड़ रहे हैं, तो ये सब देखकर वो लोग हंसने लगते हैं villagers. Such a strange scene and shouted, ठीक है, क्योंकि उन्होंने ये विचित्र सीन देखा, स्ट्रेंज कहते हैं विचित्र, ठीक है, इस तरह का उन्होंने अनोखा विचित्र सा सीन देखा, सीन कहते हैं दृश्य को, ठीक है, सीन किसको बोलते हैं, दृश्य को देखकर शाउटेड, शाउटेड मतलब चिल्लाने लगना, ठीक है, और वो देखकर हंसने लगते हैं और चिल्लाने लगते हैं, शाउटेड मतलब चिल्लाने लगना, स्ट्रेंज कहते हैं अजीब सा, ठीक है, अनोखा सा दृश्य, और सीन बोलते हैं दृश्य को, ठीक है, देखकर वो सभी हंसने लगते हैं और चिल्लाने लगते हैं। ये देखो यहाँ दिख रहा है ना, एक सारस ने लकड़ी का इस लकड़ी की इस एंड को पकड़ा है आखिरी को, एक ने इस एंड को पकड़ा है आखिरी को, बीच में कछुए ने पकड़ा है। तो इस अजीब से दृश्य को देखकर ये सारे जो है ना ये विलेजर्स वो हंसने और चिल्लाने लगते हैं। ये गाँव वाले हैं, ये ये तीनों गाँव के ऊपर से होके निकल रहे हैं, एक विलेज के ऊपर से होके गुजर रहे हैं। ब्लेजर्स, ब्लेजर्स क्या करते हैं, लुक एट दैट, वो उन्हें देखते हैं। लुक एट दैट मतलब इन्हें देखते हैं ब्लेजर्स। दैट फुलिश टॉर्टस, ठीक है, ये जो मूर्ख कछुआ है, टॉर्टस है कछुआ, फुलिश कहते हैं मूर्ख, ठीक है। That foolish tortoise will certainly fall down, क्या बोलते हैं, ये जो मूर्ख कछुआ है वो जल्दी ही गिर जाएगा, ठीक है। सर्टेनली कहते हैं अचानक, ठीक है, सर्टेनली अचानक को कहते हैं, फॉल डाउन मतलब गिर जाना, ठीक है। सर्टेनली बोलते हैं अचानक को, C R T A I N L Y, certainly मतलब अचानक। तो वो कहते हैं दैट फुलिश टॉर्टस, ये मूर्ख कछुआ विल सर्टेनली फॉल डाउन, जल्दी ही गिर जाएगा, ठीक है।
ये सारे विलेजर्स कह रहे हैं, गाँव वाले कह रहे हैं। टॉर्टस, अब जो टॉर्टस था ओपनिंग इट्स माउथ, अब क्योंकि टॉर्टस तो रह नहीं पाया, वो तो बहुत बातूनी था, है ना, तो उसने क्या किया, अपने माउथ को ओपन किया, अपने मुँह को उसने खोला, ठीक है। टॉर्टस ओपनिंग इट्स माउथ, उसने अपने माउथ को खोला। यू आर स्टूपिड पीपल, क्या कहने के लिए खोला कि तुम लोग मूर्ख हो, तुम लोग मूर्ख हो। पीपल कहते हैं लोगों को, ठीक है, स्टूपिड कहते हैं मूर्ख को, स्टूपिड किसको बोलते हैं, मूर्ख को। तो ये कहने के लिए उसने अपना मुँह खोला कि यू आर स्टूपिड पीपल, ठीक है, तुम लोग मूर्ख हो। ये कहने के लिए जैसे ही कछुआ अपना मुँह खोलता है, the tortoise fell down and died, ठीक है, तभी क्या होता है, जो टॉर्टस था वो फेल डाउन, फेल डाउन मतलब गिर जाता है, कछुआ गिर जाता है एंड डाई, और उसकी डेथ हो जाती है और वो मर जाता है, ठीक है। वो गिर जाता है ऊपर से, वो मुँह खोलता है ये कहने के लिए कि यू आर स्टूपिड पीपल, आप लोग मूर्ख लोग हो, ठीक है। तो ये कहने के जैसे वो अपने माउथ को ओपन करता है, मुँह को ओपन करता है, वैसे ही वो फॉल डाउन हो जाता है, गिर जाता है, ठीक है। फेल डाउन मतलब वो नीचे गिर जाता है क्योंकि उसने मुँह खोल दिया है। जैसे ही मुँह खोला तो उसकी मुँह से लकड़ी छूट गई, ठीक है, और नीचे गिर, क्योंकि वो ऊंचाई से नीचे गिरा तो इसलिए उसकी मृत्यु हो जाती है, डाइट हो जाती, डेथ हो जाती है उसकी, ठीक है। तो ये कहानी आपने देखी, ये स्टोरी यहाँ ख़त्म होती है आपकी। ये कहानी एक ऐसे कछुए के बारे में थी जो कि बहुत बातूनी था, और आपने देखा क्या सीखा आपने इस कहानी से कि हमें बहुत ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। अगर हम बिन, अगर हम बिना सोचे समझे कुछ भी बोलेंगे तो हम सही डिसीजन नहीं कर पाएँगे और हमसे गलतियाँ होती रहेंगी, ठीक है। तो हमें कम बोलना चाहिए और बहुत ही सोच समझ कर बोलना चाहिए, ठीक है। जब हम कोई भी बात करें, कुछ भी बोलें, तो हमें पहले उस पर विचार करना चाहिए, ठीक है। ऐसी फालतू में बहुत ज़्यादा बोलना अच्छी बात नहीं होती है, इससे हमारा नुकसान होता है, ठीक है। और हम बहुत ज़्यादा बोलेंगे तो हम अपने सब्जेक्ट को, अपने विषय को अच्छी तरह से प्रस्तुत नहीं कर पाएँगे, अपनी बात को अच्छे से किसी के सामने नहीं रख पाएँगे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आपको कुछ हार्ड वर्ड दिए गए हैं, इन्हें और देख लेते हैं, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्टिविटी और क्वेश्चन आंसर करेंगे, ठीक है। तो चैटर बॉक्स, चैटर बॉक्स का मतलब क्या होता है? चैटर बॉक्स का मतलब होता है one who speak too much, एक ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत ज़्यादा बोलता हो, ठीक है। तो चैटर बॉक्स कौन था? कछुआ था ना, जो टॉर्टाइज था, टॉर्टस चैटर बॉक्स था, वो बहुत बोलता था, या फिर टॉकेटिव भी बातूनी को बोलते हैं। आप चैटर बॉक्स कहिए या फिर टॉकेटिव कहिए, दोनों बातूनी को बोला जाता है, जो बहुत ज़्यादा बात करते हैं। एक ऐसा व्यक्ति, वन हु, एक ऐसी, ऐसा कोई जो स्पीक्स मतलब बोलना, ठीक है, स्पीक कहते हैं बोलने को, टू मच मतलब बहुत ज़्यादा, टू मच का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, ठीक है। पॉन्ड कहते हैं पोखर को, ठीक है, पॉन्ड किसको बोलते हैं? छोटे तालाब या पोखर को। A small area of fresh water, एक ऐसा छोटा सा स्थान जहाँ पर ताज़ा पानी मिलता हो, ठीक है। स्मॉल एरिया कहते हैं छोटे से स्थान को, फ्रेश मतलब ताज़ा, वाटर बोलते हैं पानी को, ठीक है। उसे पॉन्ड बोला जाता है, पोखर को, जहाँ पे एक छोटा सा एरिया जहाँ पर हमें फ्रेश वाटर मिलता हो, ताज़ा पानी मिलता हो, ठीक है। स्टार्वेशन, स्टार्वेशन बोलते हैं सफरिंग, ठीक है। स्टार्वेशन किसको बोलते हैं? सफरिंग। सफरिंग का मतलब होता है पीड़ित होना, ठीक है। सफरिंग का मतलब क्या है? पीड़ित होना या डेथ या मृत्यु हो जाना, ठीक है। या death caused by lack of food, lack का मतलब होता है कमी, एल ए सी की लैक मतलब कमी, फूड कहते हैं भोजन, ठीक है। और कॉज्ड बोलते हैं, कॉज्ड का मतलब है कारण, ठीक है। डेथ, ठीक है, तो मृत्यु का कारण किस वजह से, किस वजह से किसी की मृत्यु हो जाए कि उसे भोजन की कमी हो, भोजन की कमी के कारण मृत्यु हो जाने को स्टारवेशन बोलते हैं, या सफरिंग या भूख से पीड़ित होना, ठीक है, जिसे भूखमरी कह सकते हैं आप। स्टारवेशन का मतलब भूखमरी होता है, ठीक है, जहाँ फूड की, भोजन की कमी हो जिसके कारण किसी की मृत्यु तक हो जाए या फिर कोई भूख से पीड़ित हो, ठीक है। स्ट्रेंज, स्ट्रेंज का मतलब क्या होता है? विचित्र, ठीक है। S T R A N G, strange मतलब विचित्र, अजीब सा दिखने वाला, ठीक है। जैसे कि वहाँ ब्लेजर्स ने देखा था उस सीन को, जो एक स्टिक को दोनों क्रेन्स पकड़े हुए थे और कछुआ बीच में मुंह से दबा रखा था, ठीक है, टॉर्टस ने। तो ऐसा दृश्य उन्होंने, ब्लेजर्स ने पहली बार देखा था गांव वालों ने, तो वो हंसने लगे थे, है ना, उसका मजाक उड़ाने लगे थे। तो स्ट्रेंज बोलते हैं विचित्र को, या नॉट कॉमन, जो कॉमन ना हो, ठीक है, साधारण ना हो, ठीक है। अनफैमिलियर, जिसे पहले से लोग जानते समझते ना हो, ठीक है, जिससे लोग परिचित ना हो। ओके, चलिए, आई होप ये आपको समझ में आया होगा। ये यहाँ पे ख़त्म होता है और आप मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, आप अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करिए। कोई चीज़ अगर नहीं समझ में आती है, ठीक है, तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप किसी और सब्जेक्ट का वीडियो बनवाना चाहते हैं तो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। इसका सेकंड पार्ट आप देखिएगा जिसमें हम ये एक्टिविटी और क्वेश्चन आंसर इसके करेंगे, ठीक है। Thank you all of you, thank you for watching.